हेलो दोस्तों मैं संधी डिकोडिनेट से आरफ से आज आप लोगों के लिए लेके आएं पॉलिटिकल थेड़ी पढ़ने के कुछ तरीक है अगर आप पॉलिटिकल साइंस का सिलिबस देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि काफी ज्यादा सिलिबस हैं मतलब अगर आपके व लोगों से आगे निकल पाएं और बाकी लोगों से भाइदर करते हैं तो हम अगैसे को समझत होता है पोगी पुलिटिकल यजी कौंसेप्स है और उनको डिलेट करना समझना फर आपस में जो डिबेट्स ओरुसा समझना थोड़ा डिफिकल्ट होता है कोई दिकत नहीं हम कोशिज करते हैं कि कैसे उस चीज को समझना है पहला है कि जब आप कॉंसेप्स पॉर्ड हो तो कॉंसेप्स को आपको यह मान के चलना है कि किसी बिल्डिंग के तरह है जो बन रही है इवाल हो रही है और वैसे इमेजिन कर रहा है कि अलग लग फेज में वह अलग तरीके से दिखती थी और अभी कैसे दिखती है यह सारी बातें आपको पता होने चाहिए तो उसके लिए क्या करें आप ग्राफ बनाना से कोई भी आप पढ़ते हैं तो उसका रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए यह वाइस भी किसे कोई भी आपने कॉंसर उठा लिबर्टी उठा लिए तो आप ग्रीक टाइम से देखना शुरू करें फिर मेडिवल में आया है फिर आप जॉन लोग पे आते हैं फिर जेसमेल पे आते हैं लिए कि किसने क्या बोला है राइटर लिखने और उसको एक लाइन में लिखके ग्राब बनाएं एक ही पीज में पूरा का पूरा का पूरा देखेंगे तो आपको कहीं न कहीं ज्यादा बेटर क्लियर नजर आएगा कि उस तरह में आप पढ़ते जाते हैं एक साथ विजु यहां मूफ कर रहें है हुआ पहला जो काम करें आप यह गरें हैं दूसरे आपको डिपेटी हण मतलब जो इसमें आरगिमेंट हैं एक इंसान के ऐक exist क्लाव गश्रा का आउंस्सक्रें बातों को थोड़ा का बोसुआ नि writes डिआ दूसरा जो काम कर रहे आपको ऊर् envoy तो पूरा गेम जो है ठीकर्स का ही है जो लोग सोचते हैं वह क्या लिखते हैं फिर उसको कॉंसेप्ट की तरह भांकि लोग देखने की कोशिज करते हैं लेकिन फो अपना आइडिया देता है फिर फोकिस में आपको देखना है और नेक्स्ट वीडियोमे में आपको बता दू मानी जी कि आपने liberty पढ़ा तो उसमें कौन-कौन से main thinker है फिर आपने दूसरा कोई concept पढ़ा justice पढ़ा तो उसमें कौन-कौन से thinker है जिनका काम important है वह आपको list बनाना है और वह list बनाते ही काफी दिक्कत आपकी solve हो जाएगी कि हम मेंसे जादा तर लोग क्या करते हैं हर concept separate separate पढ़ते हैं तो जब आप liberty पढ़ते हैं आपको लगेगा क्यों liberty में इतने हैं लेकिन बहुत सारे thinkers होते हैं जो liberty पर भी बोलते हैं वो जाके justice पर भी बोलेंगे आगे कहीं बोलेंगे तो जब दिक्कत आती है उसके लिए कि अगर नहीं आपको एक page बनाना है जिसमें आप सिर्फ writers के नाम लिखेंगे आप concept लिखेंगे सामने पहला नंबर का concept है liberty उस पर जो में में राइटर है आट दस उनका नाम लिख लेना है उनके सामने अगर जगा है आप काफी छोटा लिखते आपको जो एक बार में ही आप सारों को देख लेंगे सबको देख लेंगे तो आपका जो confusion वाला पार्ट है वो खतम हो जाएगा और वो important है क्योंकि यह exam जो है multiple choice है तो आपको अगर confusion है तो बाद में आपसे गलत होने की possibilities बढ़ जाती है तो आपको वो खतम करने के लिए जादा बेतर आपको याद होगा जो दो तीन debate important है एक उनमें से decline of political theory और दूसरा है इंडा फाइडिलोजी यह दोनों debates में कौन-कौन से thinkers participate कर रहे हैं एक grab बनाना है कि debate के दोनों साइट कौन से कौन है जो बोल रहा है कि decline of political theory हो रहा है कौन बोल रहा है कि नहीं हो रहा है य भी आपको note करना है detail से मैं देरे देरे जो next slide आएंगी देरे करके मैं बताऊंगा लेकिन तब तक आप पढ़ने के लिए यह चीज़ें बढ़े इंडा फाइडिलोजी में आपको जो जो डिबेट में देखना है कि कौन से thinkers हैं जो साथ दे रहे हैं यहां यह जो कहा गया है कौन है जो इसके अगेंस और ऐसी और भी डिबेट्स हैं जिन पर ध्यान रखना है आपको डिबेट्स चलो पता होना चाहिए कि हलका सा पता है लेकिन कौन थिंकर्स है कहां पर उसका concept दिया हुए उस topic के और कौन सा idea दिया है उन्होंने वह आपको याद रखना है तब सब्सक्राइब करें और जो एक काम आप कर सकते हैं जो कि मैं करता हूं और मुझे हमें साथ से बहुत अच्छा लगाया वो काम वह जब भी आप फ्री होते हैं उस concept को रिकॉर्ड करने की कोशिस करें वह आपने पढ़ा चार गंते क्योंकि बहुत difficult होता है एक बार आप परग्राफ का मतलब से पता चल जाए एक तरीका यह है दूसरा है आपको रिकॉर्ड करना थी मतलब अगर आप पढ़ लेते हैं पचास पेस बीस पेस पढ़ते हैं और आपको लगता है कि दुबारा जब एक महने बाद आप पढ़ेंगे तो आपको कुछ भी याद नहीं पढ़ें तो एक घंटे के अंदर ही वो रिकॉर्ड करें अपनी लेंग्वेज में उठके खड़े हो के याद करते हुए कि अच्छा है यह मैंने पढ़ा इसमें इन्हों ने यह कहा ऐसे कहा और यह करते हुए और वो रिकॉर्डिंग आपको अभी भी सुन लेता है जब आ इसालन सब्सक्राइब और निल्कुल इंगे और आपको पॉल्ले साइंस पढ़ने में मंचा भी साय силь इतना अच्छा सब्जक्त आर वो शान ओंभी साइन्स करईंे और एक्छुशों को जादा अगद आज आए जो नेक्स्न वीडिए उसमें बात करेंगे कि पॉलिटिकल थिंकर्स को कैसे पढ़ना है और उनमें क्या-क्या बातें ध्यान रखने हैं कि थिंकर्स सेंटर पे हैं फॉलिटिकल थॉट और थिंकर के बारे में बातें करेंगे वेस्टेन भी इंडियान भी और ऐसी आप लोग वीडियो देखते रहें सब्सक्राइब करते रहें और अग इन सवाल डालके या करके उतनी जदा नेने वीडियो जाते रहें कि ओप